चाड़के AIS Academy में आप सभी का स्वागत है आज हम बात करेंगे कॉलेजियम सिस्टम पे कि ये चर्चा में क्यों बना हुआ है हालांकि कॉलेजियम सिस्टम हमेशा चर्चा में बना हुआ रहता है लेकिन फिलहाल केंद्र सरकार ने भारत के तीन उच न्यायों के मुख्य न्याय धिशों की न्युक्ति की है राजस्तान, करनाटक और जम्मू कश्मीर एवं लग्दाप के हाई कोट में नए मुख्य न्याय धिशों की न्युक्ति की गई है इन मुख्य न्याय धिशों की न्युक्ति की सिफारिश भारत के मुख्य न्याय धिश यू यू ललित के नितरत वाले सुप्रीम कोर्ट कोलेजियम द्वारा की गई थी सुप्रीम कोर्ट कोलेजियम देश में न्याय धिशों की न्युक्ति की सिफारिश करता है मुख्य नयदीश यूयू ललित ने 28 सितंबर को इन मुख्य नयदीशों की नुक्ति की सिपारिश की थी अब यहां से बहुत सारे सवाल हमारे दिमाग में आते हैं कि जजों की नुक्ति की प्रकिरिया क्या होती है, कॉलेजियम सिस्टम क्या होता है, Constitution में इसका क्या प्रावधान है? इतियादी तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जजों को नुक्त करने की प्रक्रिया क्या है कोलेजियम, वकीलों या जजों की नाम की सिपारिश केंदर सरकार को भेजती है इसी तरह केंदर भी अपने कुछ प्रस्तावित नाम को भेजती है केंदर के पास कोलेजियम से आने वाले नामों की जाँच या आपत्यों की छानबिन की जाती है और रिपोर्ट वापस कोलेजियम को भेजी जाती है सरकार इसमें कुछ नाम अपनी और से सुझाती है कोलेजियम केंदर द्वारा सुझाये गए नए नामों और कोलेजियम के नामों पर केंदर की आपत्यों पर विचार करके फाइल दुबारा केंदर के पास भेजती है इसी तरह नावों को एक दूसरे के पास भेजने का यह करम जारी रहता है और देश में मुकद्बों की संख्या दिन प्रती दिन बढ़ती जाती है जब कॉलेजियम किसी वकील या जज का नाम केंदर के पास दुबारा भेजती है तो केंदर को उस नाम को स्विकार करना ही पड़ता है लेकिन तब तक स्विकार करना है इसकी कोई समय सीमा नहीं है अब हम देखेंगे कि कॉलेजियम सिस्टम होता क्या है कॉलेजियम सिस्टम का भारत के सम्विधान में कोई भी जिक्र नहीं है यह सिस्टम 28 अक्टूबर 1998 को तीन जजों के मामले में आये सुप्रीम कोट के फैसलों के जरीय प्रभाव में आया था कॉलेजियम सिस्टम में सुप्रीम कोट के चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोट के चार वरिष्ट जजों का एक फॉरम जजों की न्युक्ति और तबादली की सिफारिश करता है कॉलेजियम सिस्टम की सिफारिश दूसरी बार भेजने पर सरकार के लिए मानना जरूरी होता है कॉलेजियम की स्थापना सुप्रीम कोट के 5 सबसे सीनियर जजों से मिलकर की जाती है सुप्रीम कोट तथा हाई कोट में जजों की न्युक्ति एवं तबादलों का फैसला भी कॉलेजियम ही करता है इसके अलावा उच्छ नयले के कौन से जज पदोनत होकर सुप्रीम कोट जाएंगे यह फैसला भी कॉलेजियम ही करता है UPA सरकार ने 15 अगस्त 2014 को कॉलेजियम सिस्टम की जगा पर राश्ट्रिय न्याइक न्युक्ति आयोग का गठन किया था लेकिन सुप्रीम कोट में 16 अक्टूबर 2015 को राश्ट्रिय न्याइक न्युक्ति आयोग कानून को एस सम्विधानिक करार दे दिया था इस प्रकार वर्तमान में भी जजों की न्युक्ति और तबादलों का निर्णय सुप्रीम कोट का कॉलेजियम सिस्टम ही करता है इसके बारे में सम्विधान क्या कहता है या इसके बारे में क्या कोई सम्विधानिक प्रावधान है तो सम्विधान में अनुछेद 124.2 और 217 सुप्रीम कोट और हाई कोट में जजों की न्युक्ति से जुड़े हुए है ये न्युक्तियां राश्टपती द्वारा की जाती है सुप्रीम कोट और हाई कोट के जजों के साथ विचार मिवश के बाद ही ये न्युक्तियां की जाती है हालांकि समिधान इन न्युक्तियों के लिए कोई खास प्रकिर्या निर्धारित नहीं करता है समिधान के अनुछेद 124 के खंड 2 के तहट सुप्रीम कोट और हाई कोट की जजों को नुक्त किया जाता है राश्टपती सुप्रीम कोट के अन्य जजों के प्रामर्ष से चीफ जस्टिस के नुक्ती करता है सुप्रीम कोट के नयाधीशों की न्युक्ती राष्टपती द्वारा भारत के मुख्य नयाधीश के साथ अनिवार्य विचारवी मर्च के बात की जाती है वही सम्मिधाम के अनुषे 217 के अनुसार हाई कोड के जस्टिस के नुक्ती राष्टपती द्वारा भारत के मुख्य नयाधीश राज्ये के राज्येपाल के प्रामर्श से की जाती है चीफ जस्टिस के अलावा किसी अन्य जस्टिस की नुक्ति के मामले में हाई कोड के मुख्य न्यायदिश से प्रामर्श किया जाता है अब यहाँ पर एक सवाल आता है कि कोलेजियम प्रणाली की जो है आलोचना क्यों की जाती है कोलेजियम सिस्टम पारदर्शी नहीं है इस वज़े से इसके आलोशना होती है इस प्रणाली में कोई सचीवाल्य या अन्य अधिकारिक तंत्र शामल नहीं है कहा जाता है कि कोलेजियम का पूरा प्रोसेस बंद कमरे में होता है इस बारे में किसी को भनक भी नहीं लगती है इसके लिए कोई पातरता और चैन प्रकिरिया पारदर्शी नहीं है इस वज़े से इन सारे कारणों की वज़े से इसकी आलोशना होती है इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर कम्प्लीट होता है हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू सो मच दोट फोगेट तो लाइक शेर और सब्सक्राइब तो आर चैनल ऑप पर कियाँ चैनल यूचिए प्जब चैनल प्टो लाइक तो नए टो लाइक भटाइचैनल